शांत मन हो तन, शांत मन हो तन हो शीतल,
ऐसी दुनिया बनानी है शांति की शक्ति से, शांति जग में लानी है शांति की शक्ति से।
चलो जी, आज 24-10-2021 अव्यक्त बाप दादा के रिवाइज्ड कोर्स है ग्यारह ग्यारह एटी नाइन, ग्यारह ग्यारह एटी नाइन की मुरली है। आज का टॉपिक टाइटल है दिव्यता संगम युगी ब्राह्मणों का श्रृंगार है। दिव्यता क्या है? हम संगम युगी ब्राह्मणों का श्रृंगार। कलयुगी श्रृंगार तो ब्यूटी पार्लर में कराते हैं, और यह हमारा ब्यूटी पार्लर क्या है? हमारी दिव्यता, हमारे दैवी गुण जो हमारे संकल्प में हो वही हमारे बोल में निकले, वही हमारे कर्म में हो। यही हमारा <clears throat> संगम युगी ब्राह्मणों का श्रृंगार है। तो दिव्यता आई कहाँ से? तो बाबा ने कहा वो दिव्यता, वो दिव्य नेत्र बाबा ने ब्राह्मण जन्म लेते देते ही हमें मिल गया। जब से हम बाबा के बने तब से बाबा ने हमारा तीसरा नेत्र खोलकर सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान देकर बताया कि बच्चे तुम ही देवता थे, तुम्हारे में दिव्यता थी। तो जब आंखें बाबा ने हमारी खोली तो तब से ही बाबा ने हमें पूरा लॉ एंड ऑर्डर बताया, पूरा दृष्टि से सृष्टि कैसे परिवर्तन करते हैं वो बाबा ने सारी हमारे को बताया।
तो क्या बाबा ने मेन बताया आज <clears throat> कि जब अब आप साधारण नहीं हो, आप नेगेटिव नहीं हो, पॉजिटिव नेगेटिविटी या वेस्ट नहीं बाबा कह रहे, अब आप देखने में दुनिया की तरह साधारण कर्म ही करोगे, साधारणता होगी, पर आपके संकल्प, बोल और कर्म में दिव्यता दिखनी चाहिए। ये ऑर्डिनरी इंसान नहीं भी नहीं है, इनमें एक अलग ही अलौकिकता दिखे हमारे से। ये लौकिक नहीं है, अलौकिक है, इनमें दिव्यता है। तो कैसे पता लगा दिव्यता? जिसके लिए कि बाबा ने आज मेन फोकसिंग की कि बाबा ने कहा जैसे हम दरबार लगाते हैं रात को, कर्म इंद्रियों की दरबार लगाते हैं, तो उसमें बाबा को हम क्या बोलते हैं कि बाबा आज कोई गलत नहीं सोचा, आज कोई गलत नहीं बोला, आज कोई गलत नहीं किया, नेगेटिव नहीं किया, कोई वेस्ट नहीं किया, साधारण रहा, साधारण रहा, सिंपल रहा, कोई गलत नहीं हुआ। बाबा ने कहा वो तो ठीक है, गलत नहीं हुआ, साधारण हुआ, विकर्म नहीं बना, पर भविष्य के लिए जमा क्या किया? तो अब दरबार लगाओगे तो उसमें ये देखो बुरा तो नहीं किया, नेगेटिव नहीं किया, साधारण हुआ, पर अच्छा क्या किया, किसी को सुख दुख नहीं दिया, ये तो ठीक है, पर सुख कितनों को दिया, जितनों को सुख दिया वो आगे के लिए जमा हो गया आपका। तो अब दरबार लगाएंगे, उसमें ये बोलना है बाबा आज कितनों को सुख दिया, कितना अच्छा किया, कितना अच्छा करना मीन्स भविष्य के लिए जमा करना। तो आज से दरबार ऐसे लगाएंगे। जब दरबार लगाएंगे तो सारी दिनचर्या उसी प्रकार की होगी, तभी दरबार लगाएंगे। तो अपनी दिनचर्या में चेक करना है कितना अच्छा अच्छा किया, कितना अच्छा अच्छा बोला, कितना अच्छा अच्छा दिया। दूसरी बात बाबा ने मेन बताई कि प्रॉब्लम क्या है, संस्कारों की टक्कर है, संस्कार हमारे हैं। तो बाबा ने कहा संस्कार अभी तक हम कहते थे <clears throat> बात ही ऐसी होगी, परिस्थिति ऐसी आ गई, तभी हमारे को ऐसे बोलना पड़ा। आज बाबा ने कहा परिस्थिति को बाबा ने कुछ नहीं बोला, परिस्थिति आपके संस्कारों करके हुई है।
आपका बिहेवियर ऐसा है, संस्कार ऐसे हैं, जो परिस्थिति बनी, दूसरे को बोलने का बोलना पड़ा तो अपने स्वभाव संस्कार को चेंज कर लो, परिस्थिति भी खुद ही ठीक हो जाएगी। ये दो बातें आज बाबा ने मेन हाईलाइट की है। तो कैसे सुंदर तरीके से सुनेंगे बाबा के मुख से, कैसे बाबा ने दोनों को विस्तार में बताया है, सुनेंगे भी बाबा के मुख से। तो टाइटल है दिव्यता, संगम युगी ब्राह्मणों का श्रृंगार है। तो आज दिव्य बुद्धि विधाता, दिव्य बुद्धि क्या है, उसका लॉ एंड ऑर्डर समझाने वाले, और दिव्य दृष्टिदाता, दिव्य दृष्टि दे दी अपने दिव्य जन्मधारी और दिव्य आत्माओं को देख रहे हैं, जिनमें दिव्यता आई है उन बच्चों को देख रहे हैं जिनकी बाबा ने क्या दिया, दिव्य दृष्टि। दिव्य दृष्टि में क्या बताया बाबा ने पहले हमारे को, पहले हमने देहभान था, दैहिक दृष्टि से देखते थे, जब से बाबा का ज्ञान मिला आत्मिक दृष्टि होगी, मैं आत्मा हूँ, ये भी आत्मा है, सभी आत्मा है, एक परमपिता परमात्मा की संतान है, तो हमारी दृष्टि बदल जाती है। तो बाप दादा ने हर एक बच्चे को दिव्य जीवन, दिव्य लाइफस्टाइल, यानी दिव्य लाइफस्टाइल में क्या होगा, दिव्य जीवन में क्या होगा, दिव्य संकल्प, दिव्य बोल और दिव्य कर्म करने वाली दिव्य मूर्तियां बनाया है। तो आज हम सब अपने को क्या देखेंगे, चलती फिरती मूर्तियां हैं। तो दिव्यता, दिव्यता आप संगम युगी बच्चों का श्रेष्ठ श्रृंगार है। तो एक है साधारणता, दूसरा है दिव्यता। नेगेटिव वेस्ट नहीं बाबा ने बोला, वो तो है ही नहीं ब्राह्मणों में, साधारणता तो है ना। बाबा का साधारणता एक तरफ है, एक तरफ है दिव्यता। तो दिव्यता की निशानी आप सभी जानते ही हो। दिव्य जीवनधारी, जिसने दिव्य जीवन को धारण किया है, ऐसी आत्मा किसी भी आत्मा को अपने दिव्य नयनों द्वारा अर्थात दिव्य दृष्टि द्वारा साधारणता से परे दिव्य अनुभूतियां कराएगी। आपकी निगाहें कैसी होगी, दृष्टि कैसी होगी, उनको दिव्यता दिखे, दैवी गुण दिखे आपकी दृष्टि से। आप एक हीरोइन आएगी, मान लो यहाँ से जा रही है, तो आपकी दृष्टि कैसी होगी? विकारी दृष्टि उसके लिए होगी। एक बाबा के बच्चे ब्रह्मा कुमारियाँ जा रही हैं तो आप उनको नमस्कार करोगे, कितने रिस्पेक्ट से देखोगे, वाइट साड़ी की कितनी कदर करोगे, तो आपकी दृष्टि बदल जाएगी, वृत्ति बदल जाएगी देख करके। वो बाबा दिखा रहे हैं कैसी आपकी दिव्यता आप में है। <clears throat> सामने आने से ही साधारण आत्मा अपनी साधारणता को भूल जाएगी। क्यों? क्योंकि आजकल के समय अनुसार वर्तमान के साधारण जीवन से मेजॉरिटी आत्माएं संतुष्ट नहीं है। क्या करे बाबा? क्या बाबा ने बोला है? आजकल के समय अनुसार वर्तमान के साधारण जीवन से मेजॉरिटी आत्माएं संतुष्ट नहीं हैं। जो आपको लग रहा है ना दुनिया में बड़ा पैसा है, बड़े मस्त में है, बाबा कहते अंदर जाके देखो खोखले पड़े हैं सारे अंदर से। जैसा भी उनका जीवन है, संतुष्टता किसी के पास नहीं है। <clears throat> आगे चलकर ये आवाज सुनेंगे कि ये जीवन कोई जीवन नहीं है। अपने जीवन से चाहे कितना भी कमा लिया, संतुष्टता किसी के पास नहीं है। ये आगे दिखेगा आपको। तो क्या चाहेंगे सब? जीवन में कुछ नवीनता चाहिए, यानी अलौकिकता। अलौकिकता मीन्स स्पिरिचुअलिटी, दिव्यता और दैवी गुण जीवन का विशेष आधार है। ये अनुभव करेंगे, दुनिया के हर प्राणी ये अनुभव करेंगे। क्या कहेंगे? सब कुछ है पर कुछ चाहिए, कुछ चाहिए। इस चाहिए चाहिए की प्यास से चारों ओर ढूंढेंगे। जैसे स्थूल पानी की प्यास में तड़फता हुआ मानव चारों ओर पानी की बूंद के लिए तड़फता है, <clears throat> स्थूलता में पांच तत्वों का बना हुआ शरीर है, उस पानी की बूंद के लिए तड़पता है। ऐसे ही दिव्यता की प्यासी, क्योंकि वो तो शरीर है, आत्मा तो पांच तत्वों से बनी नहीं है, आत्मा को तो कुछ चाहिए। तो ऐसे आत्मा को क्या चाहिए? दैवी दैवी गुण। आत्मा के जो स्वभाव है, शांति, प्रेम, आनंद, सुख, वो चाहिए आत्मा को। ऐसे दिव्यता की प्यासी आत्माएं चारों ओर अंजलि लेने के लिए तड़फती हुई दिखाई देंगी। बाबा फ्यूचर बता रहा है कि आगे क्या होने वाला है, कितना आपने अपने पर अटेंशन रख के भरपूर रहना है। बाबा ने कहा जितनी भी दुनिया की देवहान वाली आत्माएं, तड़फती हुई आत्माएं कहाँ पहुंचेगी? कहाँ पहुंचेगी? आप सबके पास पहुंचेंगी। ऐसे दिव्यता के खजाने से भरपूर बने हो तो हर समय दिव्यता अनुभव होती है। वह कभी साधारण कभी दिव्य। जब बाप ने दिव्य दृष्टि, दिव्य बुद्धि का वरदान ही दे दिया, बाबा ने क्या दिया हमको? दिव्य दृष्टि और दिव्य बुद्धि। वरदान में जिसमें कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ी, मुफ्त में दे दिया। तो दिव्य बुद्धि में आपकी बुद्धि कैसे अब दिव्य, देवताओं वाली बुद्धि। तो दिव्य बुद्धि में साधारण बातें, नेगेटिव वेज तो बहुत दूर की बात है, ऑर्डिनरी बातें भी आ नहीं सकती। हम बोलते हैं ना, हम गलत थोड़ा कर रहे कुछ, हम तो ऐसे ही कर रहे हैं, एवं कर रहे हैं। एवं शब्द भी ब्राह्मणों की मुख से निकलना नहीं चाहिए। हमारा हर संकल्प स्पेशल, जो बाबा ने कहा है, हर बोल स्पेशल, हर कर्म स्पेशल होना चाहिए, साधारण भी नहीं। <clears throat> माना दिव्य जन्मधारी, हमारा दिव्य जन्म हुआ है, नया जन्म हुआ है। ब्राह्मण तन से साधारण कर्म कर नहीं सकता, चाहे देखने में लोगों के लिए साधारण कर्म हो, दूसरों के समान।
आप सब भी व्यवहार करते हैं। इंटरेक्शन में दूसरों के साथ जैसे करते हैं इंटरेक्शन, दूसरों से आते वैसे आप भी आते हो। आप भी व्यापार बिजनेस करते हो या गवर्नमेंट की नौकरी करते हैं। माताएं खाना बनाती हैं जैसे दुनिया वाले करते हैं, ऐसी आप भी करते हो। देखने में साधारण कर्म है, लेकिन इस साधारण कर्म में भी आपका और लोगों से न्यारा, डिटैच, अलौकिक, स्पिरिचुअल, दिव्य कर्म हो। महान अंतर। इसीलिए सुनाया कि दिव्य जन्मधारी ब्राह्मण तन से साधारण कर्म नहीं करते, मन से साधारण संकल्प नहीं कर सकते और धन को साधारण रीति से कार्य में नहीं लगा सकते। तन मन धन को चलो पैसा लगा दिया, चलो उसको दे दिया, ऐसा कर दिया, ऐसे नहीं कर सकते। किसी के बारे में ऐसे सोच लिया, ऐसे सोच रहे थे, ऐसे भी सोच सकते, ऐसे ही बोल रहे थे, मजाक कर रहे थे, ऐसे भी नहीं बोल सकते। क्यों? क्योंकि तन मन धन तीनों के ट्रस्टी हो। ये बाबा को दे दिया आपने, अब आपको बाबा ने, आ, बाबा ने आप पे ट्रस्ट किया, विश्वास किया है, उसकी अमानत है, उसको, उसको उसकी अमानत समझ के चला रहे हो आप। इसलिए मालिक बाप की श्रीमत के बिना कार्य में नहीं लगा सकते। उसको दे दिया, अब उसकी प्रॉपर्टी है, ये तन आपका नहीं है, मन आपका नहीं है, ये धन आपका नहीं है, उसकी प्रॉपर्टी है भैया। उसने आप पे विश्वास किया, अब उसकी प्रॉपर्टी को देख के चलाओ। जैसे किसी का बच्चा, कोई बच्चा अपना कहता है जी हम बाहर जा रहे हैं थोड़े दिन, दो चार दिन के लिए ना, इसको आप संभाल लोगे? हाँ जी हाँ। तो पता है बच्चा है, अपना नहीं है, उनका है। तो आप चाहे नमक से भी रोटी खा लोगे, पर उसके लिए कोई अच्छा बनाओगे, दो चार दिन के लिए मेहमान है ना, आया हुआ है, अच्छा अच्छा दोगे। ऐसे ही ये तन मन धन बाबा की प्रॉपर्टी है। अभी मुझे बाबा ने सेवा के लिए रखा हुआ इसको, चलो तो मुझे कितना केयर करना पड़ेगा तन का अपने, कितने मन का केयर करना पड़ेगा, कितने धन का केयर करनी पड़ेगी। माना हर समय बाप की श्रीमत दिव्य कर्म करने की मिलती है, रोज मुरली मिलती है कैसे काम करना है। इसलिए चेक करो कि सारे दिन में साधारण बोल और साधारण कर्म कितना समय रहा।
क्या चेक करना है? अब अभी भी बाबा ने संकल्प को नहीं बोला कि संकल्प कितना जाता है, बचा दिया आपको। अब सिर्फ बोल क्या देखा है और कर्म देखा है कितना साधारण रहा और दिव्य अलौकिक कितना समय रहा। मुरली के हिसाब से कितनी देर चले और ऑर्डिनरी वे में कितने समय चलते हो। कई बच्चे कहीं कहीं बहुत भोले बन जाते हैं। बाबा ने भोले कहा उसको, कैसे चेक करते हैं लेकिन भोलेपन में कैसे समझते हैं सारे दिन में कोई विशेष गलती तो की नहीं, बुरा किसी के बारे में सोचा नहीं, बुरा बोला नहीं। दबा लगाते ना सब, आज तो बाबा बिल्कुल कोई गलत नहीं बोला, कोई गलत नहीं किया। लेकिन ये चेक किया कि दिव्य व अलौकिक कर्म किया। मैं शरीर नहीं हूं अब, मैं तो आत्मा हूं। आत्मिक स्मृति में कोई सोच के कर्म किया? क्योंकि साधारण बोल व साधारण कर्म जमा नहीं होता, इसका रिजल्ट जमा नहीं होता, ना मिटता है ना बनता है। चलो मिटा दिया, ऑर्डिनरी सोचा, मिटता भी नहीं है ये, लकीर तो चल रही है ना, मिटता भी नहीं है ये, बनता भी नहीं है ये। तो वर्तमान का जो पास्ट हो गया छोड़ो परे, इस समय प्रेजेंट का, वर्तमान का दिव्य संकल्प व दिव्य बोल और कर्म भविष्य का जमा करता है। इसलिए पॉजिटिव पॉजिटिव होना है, आपका भविष्य जमा हो रहा है। सतयुग में यहाँ का पुरुषार्थ वहाँ प्रारब्ध बनती है, रिवार्ड बनता है। वहाँ कुछ नहीं मिलेगा, आपका जमा किया हुआ वहाँ मिलेगा आपको। इसे बाबा अटेंशन खिंचवा रहे हैं। जमा का खाता बढ़ता नहीं है, तो जमा करने के हिसाब में भोले बन जाते हैं, खुश रहते हैं, रहते हैं कि मैंने आज वेस्ट नहीं किया, नेगेटिव नहीं किया। लेकिन सिर्फ इसी में खुश नहीं रहना, वेस्ट नहीं किया लेकिन बेस्ट कितना किया, नेगेटिव नहीं किया लेकिन पॉजिटिव कितना किया। कई बार बच्चे कहते हैं मैंने ना आज किसी को दुख नहीं दिया लेकिन सुख भी दिया।
दुख नहीं दिया, इससे वर्तमान अच्छा बनाया, आज तो अच्छा बन गया, लेकिन सुख देने से जमा होता है, फ्यूचर जमा हो रहा है आपका। सुख देने से जमा होता है, फ्यूचर बन रहा है आपका। वो किया, वह सिर्फ वर्तमान में ही खुश हो गए। सुखदाता के बच्चे, सुखदाता के बच्चे सुख का खाता जमा करते। बाबा कौन है? सुखदाता। हम उसके बच्चे कौन है? सुख देने वाले। ये जमा का खाता जमा करते हैं। सिर्फ ये नहीं चेक करो कि दुख नहीं दिया, लेकिन सुख कितना दिया। तो जो भी आपके कांटेक्ट में आए, संपर्क में आए, मास्टर सुखदाता द्वारा हर कदम में सुख की अनुभूति करे। जो भी आए उसको आज लगे यहाँ आके ना बड़ा सुख मिला, बड़ा चैन मिला, बड़ा अच्छा लगा। इसको कहा जाता है दिव्यता, अलौकिकता, यह है स्पिरिचुअलिटी। तो चेकिंग भी साधारण से गुहिया चेकिंग करो, डीप चेकिंग करो। हर समय यह स्मृति रखो कि एक जन्म में, इसी छोटे से एक जन्म में 21 जन्मों का खाता जमा करना है। तो सब खाते चेक करो, तो सब खाते चेक करो। सब कौन से? तन से कितना जमा किया, कितना तन को सेवा में लगाया बाबा की। मन के दिव्य संकल्प से कितना जमा किया, मैं आत्मा हूं, सभी आत्मा है, इस स्मृति से कितना जमा किया। और धन को श्रीमत प्रमाण श्रेष्ठ कार्य में लगाकर कितना जमा किया। लौकिक में सबको खुश कर दिया, क्या जमा किया। अलौकिक में कितना लगाया, कितनों को बाबा का बच्चा बनाया, कितनों के जीवन बदला उस धन से, ये चेक करो। तो जमा के खाते की तरफ विशेष अटेंशन दो। क्यों? क्योंकि आप विशेष आत्माओं का जमा करने का समय इस छोटे से जन्म के सिवाय सारे कल्प में कोई समय नहीं है।
इस संगम युग पर सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, चारों युगों की कमाई का समय यही है जितना जमा करना है, कितना अटेंशन चाहिए। और आत्माओं का हिसाब अलग है, बाकी दुनिया से अपने को कंपेयर ना करो, उनका हिसाब अलग है। लेकिन आप श्रेष्ठ आत्माओं के लिए अभी नहीं तो कभी नहीं। अभी नहीं जमा किया तो भूल जाओ कि जिंदगी में कभी जमा कर सकते हो। तो समझा क्या करना है? इसमें भोले नहीं बनो, पुराने संस्कारों में भोले मत बनो। जो भी काम कर रहे हैं हम संस्कारों के वश करते हैं, इसलिए अब उसमें भोले नहीं बनो। बाबा भोले कह रहा है, पर है ये कहना बाबा ने क्या है, इसमें बुद्धू नहीं बनो। बाप दादा ने रिजल्ट देखी है आपकी, दरबार लगाते हैं ना डेली बाबा को हम, बाबा ने सारे दरबार की रिपोर्ट देखी, तब बाबा बता रहे हैं कितनी बातों की रिजल्ट में, कितनी बातों की रिजल्ट में जमा का खाता बहुत कम है। उसका विस्तार अगली बार सुनाएंगे, फिर सुनाएंगे। कौन कौन सी बाबा दरबार में लगाई, किसमें आपका खाता कम है, बाद में बताएंगे। अभी स्नेह में सब कुछ भुला करके पहुंच गए। भाव मिलन था, फटाफट सब पहुंच गए। बाप दादा भी बच्चों का स्नेह देख एक घड़ी के स्नेह का रिटर्न अनेक घड़ियों की प्राप्ति का देता ही रहता है। बाबा ने देखा इतना बच्चे पहुंच गए, उसका कितना रिटर्न देता बाबा। आप सभी को इतने बड़े संगठन में आने के लिए क्या-क्या पक्का कराया, क्या-क्या पक्का कराया। इतना बड़ा संगठन आ गया, वहां पर तो पांडववन में छोटा सा जगह थी, इतने सारे बच्चे आ गए। फिर बाबा ने कहा आने से पहले आपको क्या-क्या पक्का कराया, क्या पक्का कराया, पहले सुनो। पहले तो पटरानी बनना पड़ेगा, पहले तो पटरानी बनना पड़ेगा। क्या था पटरानी? उस समय बच्चे बहुत आ गए, थोड़े से बेड थे, तो सारे बंदे कैसे पहुंचेंगे, सारे जगह कम थी रहने की, तो जितने भी बेड थे ना वो हटा दिए अंदर, तो सबको जगह बेड हटा दिए। अब नीचे जा मत सो सकते हैं, तो पट पे सोना, उसको कहते हैं पटरानी बनना पड़ेगा, पटों पे जमीन पे सोना पड़ेगा। तो पहले तो जमीन पे सोना पड़ेगा, पटरानी बनना पड़ेगा। चार दिन ही रहना पड़ेगा, जमीन पे सोना है, चार दिन ही रहना पड़ेगा।
आना जाना ही पड़ेगा, रहना नहीं पड़ेगा यहाँ पर, आओ और चले जाओ। तो सब बातें सुनते हुए भी स्नेह में पहुंच गए। ये भी अपना लक समझो, जो इतना भी मिल रहा है, चलो खटिया तो मिल गई नीचे, है ना, फिर भी कैसे बाबा ने बोला, चलो जमीन पर सो गए, बेड जमीन पर तो गद्दा तो मिल गया सोने के लिए। एज कंपेयर बाबा ने किससे किया, जो इतना भी मिल रहा है फिर भी जड़ मूर्तियों के दर्शन के समान खड़े खड़े रात तो नहीं बिताते हो ना। नहीं, जैसे वैष्णो देवी जाते हैं, सारी रात दर्शन के लिए खड़े रहना पड़ता है, है ना। कहाँ कहाँ जाते हैं, सारे दो दो दिन रात को खड़ा करना पड़ता है, जगह रहना पड़ता है। ऐसा तो नहीं हुआ ना। तीन पैर पृथ्वी तो सबको मिली ना, बाबा का कमरा ही मिल गया है ना, मुरली क्लास भी मिल गई आपको, है ना, रहने का जगह भी तो मिल गई ना। यहाँ भी आराम से ही बैठे हो। जब आगे वृद्धि होगी, आगे बाबा के बच्चे बढ़ेंगे ना, तो स्वतः ही विधि भी परिवर्तन होती रहेगी। उससे बाबा ने बोलना शुरू करता कि अब अकोमोडेशन बढ़ाओ, जब जगह लो, बच्चे बहुत बढ़ेंगे। लेकिन सदैव यह अनुभव करो कि जो भी मिल रहा है वो बहुत अच्छा है, क्योंकि वृद्धि तो होनी ही है और परिवर्तन भी होना ही है। बाबा कहते पास्ट को भूल जाओ, लिव इन द प्रेजेंट. जो मिल रहा है ना, चलो खटिया तो मिली, जमीन पे तो मिला, खुश रहो बस, खुशी नहीं छोड़नी बाबा चाहते बच्चों के साथ। अभी खुशी जमा है, अभी खुशी है तो अगला जमा हो रहा है। खुशी किसी बात में चली गई तो समझ लो अगला भी खाता खाली हो गया। फिर बाबा ने क्या क्या मिल रहा है, तो सभी को आराम से रहना, खाना मिल रहा है ना। खाना और सोना दो ही चीजें, दो चीजें ही चाहिए। माताओं को तो बहुत खुशी होती है, क्यों? क्योंकि बना बनाया भोजन मधुबन में ही मिलता है। वहां तो हर जगह बनाओ, फिर भोग लगाओ, फिर खाओ, और मधुबन में बना हुआ भोग लगा हुआ भोजन मिलता है। इसीलिए माताओं को तो अच्छा आराम है। फिर कुमारों को भी आराम मिलता ही है, क्योंकि उन्हों के लिए भी बड़ी प्रॉब्लम है खाना बनाने की। <laughs> नहीं, भाइयों को तो ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। और मधुबन में तो आराम से बना हुआ भोजन खाया ना, तो सदैव ऐसे ही इजी रहो, इजी नेचर चाहिए बाबा कहते हैं।
अब जिसके संस्कार इजी रहने के होते हैं, देखो संस्कार कैसे होते हैं, जिसने रहना इजी है, जो हुआ let go, कोई बात नहीं, ठीक है, जो मिला वाह, कुछ तो मिला ना, कुछ तो मिला ना। नेगेटिव बंदा होगा क्या करेगा वो? वो देखेगा इतना था, मुझे कितना मिला, कुछ भी नहीं मिला, इससे क्या होगा। और पॉजिटिव बंदा होगा इतना तो मिला ना, वाह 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 वाह। ये अपने आप को देखो, मेरा नेगेटिव एटीट्यूड है कि पॉजिटिव एटीट्यूड है, ये मेरा संस्कार कैसे हैं। थोड़े में राजी होते हैं कि बहुत में भी राजी नहीं होते। अब जिसके संस्कार इजी रहने के होते हैं उनको हर कार्य सहज अनुभव होने के कारण वो इजी रहते हैं। अब जिसके संस्कार, संस्कार टाइट हैं तो सरकमस्टांस भी टाइट हो जाते हैं, हालात भी, लोग भी उसके लिए टाइट हो जाते हैं, संबंध संपर्क वाले भी टाइट व्यवहार करते हैं। टाइट अर्थात खींचा तान में रहने वाले। अगर आपको लोग खींच रहे हैं, काट रहे हैं, उल्टा बोल रहे हैं, बेवकूफ़ बना रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, समझ लो उनका कसूर नहीं है, डोंट ब्लेम एनीवन। मेरा स्वभाव संस्कार ही ऐसे है। अपने संस्कारों को इजी बनाओ तो दुनिया बदल जाएगी। कोई आपको काट नहीं रहा, कोई आपको टोंटी नहीं कर रहा, आपको लगता है कि सब मुझे बोल रहे हैं, मुझे, क्योंकि आपके संस्कार गलत है। आपके संस्कार करके आपको माहौल वैसा मिल रहा है। नई बात बाबा ने बोली आज। लोग कहते हैं क्या करें जी, माहौल ही ऐसा था, क्या करें संस्कार ऐसे, अब बोलना पड़ा मुझे। नहीं, आपके संस्कारों ने माहौल ऐसा खड़ा किया। इतनी सुंदर बात बाबा ने बताई। तो सभी ड्रामा के हर दृश्य को देख देख हर्षित रहने वाले हो ना। ड्रामा चल रहा है, हर एक को अपना अपना रोल मिला हुआ है। रोल देखो ना, नहीं अब हम रामायण देखते थे, है ना, उसमें रावण कितना गंदा रोल करता है, है ना, राम कितना अच्छा रोल करता है। पर रावण की एक्टिंग देख करके क्या यार, रावण की एक्टिंग की इसने, क्या हँसी थी उसकी, क्या स्टाइल था बोलने का, क्या दबाव था, क्या आवाज़ में दम था। एक्टिंग तो बहुत अच्छी की ना, रोल क्या मिला अलग बात है। ऐसे ही यहाँ किसी को रोल क्या मिला, उन्हें देखो कितना खूबसूरती से रोल निभा रहा है वो, उसकी खूबसूरती देखो, ठीक है ना। हर्षित रहना मतलब आपने हर्षित रहने वाले हो ना, वह कभी अच्छे बुरे के आकर्षण में आ जाते हो।
या बहुत अच्छा है उससे आकर्षित हो गए, या बहुत बुरा है उससे आकर्षित हो गए। तो बाबा ने कहा ना अच्छे में ना बुरे में, किसी में आकर्षित नहीं होना है। तो क्या करना है? सदैव हर्षित रहना है। मुझे हर्षित रहना है। उसका रोल ऐसा है, मैं क्यों परेशान हूं? मैंने अपना रोल हर्षित रखना, बेस्ट रखना है। ठीक है। अच्छा, सदा सदा हर कदम में दिव्यता अनुभव करने वाले, सदा क्या बोला मैंने?
हर
कर्म में दिव्यता अनुभव करने वाले।
मच्छर तो चला जाएगा। सदा हर कर्म में दिव्यता अनुभव करने वाले और कराने वाले दिव्य मूर्तियों को, बाबा क्या देख रहे हो आपको, ये मूर्तियां हैं, दिव्य मूर्तियों को सदा, पूरी मुरली का सार सुनो, सदा अपने जमा के खाते को बढ़ाने वाले नॉलेजफुल आत्माओं को सदा हर समस्या को इजी स्थिति द्वारा इजी पार करने वाले, बातों को जटिल ना बनाओ, बात को खत्म करो, ऐसे समझदार बच्चों को अनेक आत्माओं के जीवन की प्यास को बुझाने वाले मास्टर ज्ञान सागर श्रेष्ठ आत्माओं को ज्ञान सागर बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते जी। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। फिर बाबा ने ग्रुप थे अलग अलग, उनसे बात की। पहले बॉम्बे ग्रुप वालों को क्या समझाया, मतलब हर ग्रुप को मतलब ऐसी दिव्यता जीवन में कैसे आ सकती है, तो अलग अलग ग्रुप के हिसाब से बाबा ने सबको समझाया। तो कुछ पॉइंट्स हैं जिससे दिव्यता आएगी। क्या क्या करना पड़ेगा आपको? जैसे बॉम्बे वाले, बॉम्बे निवासी बच्चे, नाम बॉम्बे वालों का है, है सबके लिए। बॉम्बे निवासी बच्चे सर्व खजानों से संपन्न होना, सदा अपने को संपन्न आत्मा हूं ऐसे अनुभव करते हो ना। संपन्नता संपूर्णता की निशानी है। भरपूर है तो आप संपूर्ण हो। कैसे? संपूर्णता की चेकिंग अपनी संपन्नता से कर सकते हो।
क्योंकि संपूर्णता माना सर्व खजानों से फुल होना। जैसे चंद्रमा जब संपन्न होता है, भरपूर होता है, तो संपन्नता उसकी संपूर्णता की निशानी होती है कि संपूर्ण है, इससे ज्यादा वो फैल नहीं सकता, चारों कोने भर गए उसके, इससे और आगे नहीं बढ़ेगा, बस इतनी ही संपूर्णता है, जरा भी किनारी कम नहीं होती है ना। चंद्रमा की संपन्न होता है, भरपूर होता है, तो आप सभी सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपन्न तो है पर हंड्रेड परसेंट है, सोलह कला संपूर्ण हंड्रेड परसेंट है परफेक्ट। उसके बाद बता रहे हैं तो किसमें आपको संपन्नता चाहिए, संपूर्णता चाहिए? ज्ञान योग धारणा सेवा, सभी में संपन्न, इसी को ही कहा जाता है संपूर्णता। और गुंजाइश नहीं है अब कोई, संपूर्णता आ गई। इससे जान सकते हो कि संपूर्णता के समीप है या दूर है। संपन्न हो अर्थात संपूर्णता के समीप हो, तो सब समीप हो। फिर आप पूछे कितने समीप हो? आठ तक आगे, सौ तक आगे, सोलह हजार तक। आठ की समीपता, फिर सौ की समीपता, और फिर है सोलह हजार की समीपता। कितने समीपता वाले हैं यही चेक करना है। अच्छा है, फिर भी दुनिया के कोटों से, करोड़ों से आप बहुत बहुत भाग्यवान हो। वो दुनिया वाले तड़फने वाले और आप संपन्न आत्माएं हो, प्राप्ति स्वरूप आत्माएं हो। ये खुशी है ना, दुनिया से कंपेयर करो अपने आप को, ये खुशी है ना। रोज अपने से बातें करो कि हमारे सिवाय, रोज किससे बातें करनी है? अपने से बातें करो कि हमारे सिवाय और कौन खुश रह सकता है। कितनी बड़ी बात है ना। क्या बात करनी है? हमारे सिवाय दुनिया में कौन खुश रह सकता है। तो यही वरदान सदा स्मृति में रखना कि हम समीप हैं, संपन्न हैं। अभी तो समीप मिलन भी हो गया, बाबा सामने सामने बैठ के मिलते थे। जैसे स्थूल में समीप अच्छा लगता है ना, साथ में बैठे को अच्छा लगता है ना, वैसे स्थिति में भी सदा समीप अर्थात सदा संपन्न बनो। स्थिति भी आपकी समीपता वाली हो, बाप समान स्थिति हो।
अच्छा, फिर गुजरात और पूना ग्रुप से सभी दृष्टि द्वारा शक्तियों के प्राप्ति की अनुभूति करने के अनुभवी हो ना। बाबा की दृष्टि पड़ती है, ऐसे होता है सारी शक्ति आ गई मेरे में, इसका अनुभव है ना। जैसे वाणी द्वारा शक्ति की अनुभूति करते हो ना, जैसे मुरली सुनते हो तो समझते हो ना, हाँ आज बाबा से शिक्षा मिली ना, शक्ति मिली, आज मुरली सुन के ना मजा आ गया, पावरफुल बन गए। ऐसे दृष्टि द्वारा शक्तियों की प्राप्ति के अनुभूति के अभ्यासी बने हो, दृष्टि मिली, हाँ सारी पावर आ गई मेरे पास। या वा, या वाणी द्वारा अनुभव होता है, दृष्टि द्वारा कम, ऐसा होता है। बोलने से तो ज्ञान सुनने में मजा आता है, पर दृष्टि से कम होता है। बाबा ने कहा दृष्टि द्वारा शक्ति कैच कर सकते हो, क्योंकि कैच करने के अभ्यासी होंगे तो दूसरों को भी अपने दिव्य दृष्टि द्वारा अनुभव करा सकते हो। जब आपने बाबा से दृष्टि से अपने में शक्ति भरी है, भरपूरता आई है, संपन्नता आई है, संपूर्णता आई है, तभी तो दूसरे को दृष्टि दे सकते हो, उसको भी संपन्न बना सकते हो। जैसे गुलजार दादी, हाँ हाँ, दृष्टि देते ही निहाल हो जाते हैं दादियों से। तो बाबा ने कहा आगे चलकर वाणी द्वारा सबको परिचय देने का समय भी नहीं होगा और सरकमस्टांस हालात भी नहीं होंगे, तो क्या करेंगे? वरदानी दृष्टि द्वारा, महादानी दृष्टि द्वारा महादान वरदान देंगे। लास्ट स्टेज में क्या क्या करना है, अभी से तैयारी कर लो उसकी, उसकी दृष्टि से सृष्टि बदलनी है। दृष्टि द्वारा क्या करना है? शांति की शक्ति, प्रेम की शक्ति, सुख की शक्ति, आनंद की शक्ति सब प्राप्त होती है। जड़ मूर्तियों के आगे जाते, मंदिर में जाते हो, जड़ मूर्ति है वो तो, तो जड़ मूर्ति बोलती तो नहीं है ना, फिर भी भगत आत्माओं को कुछ न कुछ प्राप्ति होती है, तभी तो जाते हैं ना। कैसे प्राप्ति होती है? कैसे प्राप्ति होती है? उनके दिव्यता के वाइब्रेशन से और दिव्य नैनों की दृष्टि को देख वाइब्रेशन लेते हैं, है ना, ऐसे लेते हैं वाइब्रेशन मंदिर में जाकर के। तो कोई भी देवता या देवी की मूर्ति में विशेष अटेंशन नैनों की तरफ देखेंगे, है ना, फेस यानी चेहरे की तरफ अटेंशन जाता है, क्यों? क्योंकि मस्तक के द्वारा वाइब्रेशन मिलता है, नैनों द्वारा दिव्यता की अनुभूति होती है। वो तो है जड़ मूर्तियां, लेकिन किसकी मूर्तियां हैं? आप चैतन्य मूर्तियों की जड़ मूर्तियां हैं। वो जड़ तो मूर्ति में कारीगर ने बनाई है, रियलिटी में तो आप ही हो ना। ये नशा है कि हमारी मूर्तियां हैं और चैतन्य में ये सेवा की है, तभी तो जड़ मूर्तियां बनी हैं। तो दृष्टि द्वारा शक्ति लेना और दृष्टि द्वारा शक्ति देना, ये प्रैक्टिस करो। बाबा से लो, फिर आगे दृष्टि से सबको पावर दो, सकाश दो, ये प्रैक्टिस करना। शांति की शक्ति की अनुभूति बहुत श्रेष्ठ है। जैसे वर्तमान समय साइंस की शक्ति का कितना प्रभाव है, साइंस ने कितनी कितनी प्रोग्रेस की है, हर एक अनुभव करते ही हैं साइंस पावर। लेकिन साइंस की शक्ति निकली किससे? साइलेंस की, साइलेंस की शक्ति से ना। कैसे निकली साइंस की शक्ति? साइलेंस में जाकर के, अंडरग्राउंड जाकर के। जब साइंस की शक्ति अल्पकाल के लिए प्राप्ति कराई रही है तो साइलेंस की शक्ति, आध्यात्मिक शक्ति कितनी प्राप्ति कराएगी? पांच तत्वों की बनी हुई चीजों शक्ति कर सकती है, तो जो, जो, जो प्राप्ति करा रही है शरीर को, आत्मा करा रही है, तो कितनी पावर करा सकती है? तो बाप के दिव्य दृष्टि द्वारा स्वयं में शक्ति जमा करो, तो फिर जमा किया हुआ समय पर दे सकेंगे। इतना योग बल इकट्ठा करो, किसी को जरूरत पड़े दृष्टि से उसकी सृष्टि बदल जाएगी। अपने लिए ही जमा किया और अपने ही कार्य में लगा दिया, अर्थात कमाया और खाया। जो कमाते हैं और खा करके खत्म कर देते हैं, उनका कभी जमा नहीं होता। सौ रुपये कमाए, सौ रुपये खा गए, जमा क्या किया? बैलेंस क्या जमा किया? और जिसका जमा का खाता नहीं होता उसी को समय पर धोखा मिलता है।
धोखा मिलेगा तो दुख की प्राप्ति होगी। ऐसे ही साइलेंस की शक्ति जमा नहीं की, योग बल जमा नहीं किया, दृष्टि के महत्व का अनुभव नहीं होगा कि दृष्टि से सृष्टि बदलेगी हमारी, इसका अनुभव नहीं होगा, तो लास्ट समय श्रेष्ठ पद प्राप्त करने में धोखा खा लेंगे, फिर दुख होगा, पश्चाताप होगा। इसलिए अभी से बाप की दृष्टि द्वारा प्राप्त हुई शक्तियों को अनुभव करते, जमा करते रहो। तो जमा करना आता है? पूछ रहे बाबा, जमा करना आता है? जमा कर होने की निशानी क्या होगी? मेरा जमा हो रहा है, क्या निशानी होगी? उसे नशा होगा, नशा होगा। जैसे साहूकार लोगों के चलने, बैठने, उठने में नशा दिखाई देता है, चाल ही अलग होती है, और जितना नशा होता उतनी खुशी होती है। तो ये है रूहानी नशा। इस नशे में रहने से खुशी स्वतः होगी। खुशी ही हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। सदा खुशी की झलक से औरों को भी रूहानी झलक दिखाने वाले बनो। आपकी खुशी दूसरों को भी झलके। कितना खुश कैसे रह सकता है? इसी वरदान को सदा स्मृति में रखना। इस वरदान को कुछ भी हो जाए खुशी के वरदान को खोना नहीं। क्या बाबा ने बोला? कुछ भी हो जाए, बात कैसी भी आ जाए, पर खुशी के वरदान को खोना नहीं। समस्या आएंगी और जाएंगी, लेकिन खुशी नहीं जाए। क्यों? क्योंकि खुशी हमारी चीज है, समस्या परिस्थिति है, प्रॉब्लम दूसरे ने क्रिएट की ना, फिर खुशी तो मेरी प्रॉपर्टी है जो बाबा ने मुझे वरदान दे दिया। समस्या परिस्थिति है, वो तो दूसरे की तरफ से आई हुई है। अपनी चीज को तो सदा साथ रखते हैं ना, पराई चीज तो आएगी भी और जाएगी भी। परिस्थिति माया की है, अपनी नहीं है, है ना। किसी से बात होगी, किसी ने कुछ बोल दिया, वही तो माया है, तो माया की परिस्थिति खड़ी कर दी उसने।
वो तो अपनी नहीं है, मैंने क्रिएट तो नहीं की। अपनी चीज को खोना नहीं होता, तो खुशी को खोना नहीं। कितनी बड़ी बात बाबा ने बोली, खुशी को खोना नहीं, चाहे ये शरीर भी चला जाए लेकिन खुशी नहीं जाए। खुशी से शरीर भी जाएगा तो शरीर भी बढ़िया मिलेगा, पुराना जाएगा नया मिलेगा। तो गुजरात और महाराष्ट्र वाले इस महानता में सदा रहना कि खुशी में महान बनना, महाराष्ट्र में खुशी में महान बनना। ठीक है जी। दिव्यता कैसे आएगी? जब खुशी रहेगी। ठीक है। नेक्स्ट ग्रुप में बोला आंध्र प्रदेश और कर्नाटका ग्रुप था। इस ड्रामा के अंदर विशेष पार्ट बजाने वाली विशेष आत्माएं हैं। कौन है? I am a special soul. इस ड्रामा में I am a special soul. ऐसे अनुभव करते हो जब अपने को विशेष आत्मा समझते हैं तो बनाने वाला बाप स्वतः याद रहता है, याद सहज लगती है, क्योंकि संबंध याद का आधार है। स्पेशल हूं मैं, किसने बनाया? बाबा याद आ गया। <clears throat> जहां संबंध होता है वहां याद स्वतः सहज हो जाती है। जब सर्व संबंध एक बाप से हो गए तो और कोई दुनिया में संबंधी रहा ही नहीं। एक बाप सर्व संबंधी है, इस स्मृति से सहज योगी बन गए। कभी मुश्किल तो नहीं लगता, पर जब माया का वार होता है तब मुश्किल लगता है। कोई बात ही ऐसी हो जाती है ना, तब मुश्किल लगता है। माया को सदा के लिए विदाई देने वाले बनो। और जब माया को विदाई देंगे, ये पांच विकारों को विदाई देंगे, तब बाप की बधाइयां बहुत आगे बढ़ाएंगी। ठीक है जी। भक्ति मार्ग में कितनी बार मांगा कि दुआएं दो, ब्लेसिंग दो, लेकिन अभी बाप से ब्लेसिंग लेने का सहज साधन बता दिया है। कैसे मिलेगी बाबा से ब्लेसिंग? दुआएं कैसे मिलेंगी? जितना माया को विदाई देंगे उतनी ब्लेसिंग स्वतः मिलेगी। ब्लेसिंग मांगने की चीज नहीं है, विकारों को विदाई देते रहो, विकारों की तरफ जाओ ही ना, अपना ब्लेसिंग मिल रही है आपको, ऑटोमेटिक प्लांट है ये।
परमात्म दुआएं एक जन्म नहीं लेकिन अनेक जन्म श्रेष्ठ बनाती हैं। सदा ये स्मृति में रखना कि हम हर कदम में बाप की, ब्राह्मण परिवार की दुआएं लेते सहज उड़ते चलें। ड्रामा में विशेष आत्माएं हो। बाबा कहते ड्रामा में आप विशेष आत्माएं हो, विशेष कर्म कर अनेक जन्मों के लिए विशेष पाठ बजाने वाले हो। साधारण कर्म नहीं, विशेष कर्म, विशेष संकल्प और विशेष बोल हो। अटेंशन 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 रखना है। तो आंध्र वाले विशेष सेवा यही करो कि अपने श्रेष्ठ कर्म द्वारा, अपने श्रेष्ठ परिवर्तन द्वारा अनेक आत्माओं को परिवर्तन करो। तो अपने को आईना बनाओ, अपने को आईना बनाओ और आपके आईने में बाप दिखाई दे। आपसे आप ना देखो, उनको लगे ये बाबा होता तो ऐसा होता। ऐसी विशेष सेवा करो तो यही याद रखना कि मैं दिव्य आईना हूं। कौन हूं मैं? मैं दिव्य आईना हूं। मुझ आईने द्वारा बाप ही दिखाई दे। समझे? अच्छा वरदान, सदा एक रस स्थिति के तखत पर विराजमान रहने वाले बाप दादा के दिल तखत नशीन भव। बाप दादा के दिल के तखत पर कौन बैठेगा? बाबा के साथ नेक्स्ट राजा कौन बनेगा? जो तखत पर विराजमान होगा। जो बाबा के दिल के तखत पर बैठेगा वही विश्व के राज्य के तखत पर बैठेगा। तो तखत पर कौन बैठेगा? जो सदा एक रस स्थिति। कौन सी एक रस स्थिति? अचल, एक सदा अचल, अडोल और एक रस स्थिति जिसकी होगी। कोई बात विचलित ना करे, संकल्प ना इधर उधर चले, है ना। कोई बात बुद्धि को डामाडोल ना कर दे, अडोल, है ना। एक रस जो बाबा ने कहा है उसी की बातों का रस आता रहे, उसी के संबंधों का रस आता रहे और कोई भी बात, कोई भी संबंध अपनी तरफ ना खींचे। ऐसी स्टेज हो, शांति की स्टेज बस, और कोई बात अशांत ना करे। पवित्रता की स्टेज मीन्स पवित्रता के बगैर कोई और कोई चीज़ डिस्टर्ब ना करे।
ऐसी स्थिति के जब हम तखत पर विराजमान रहेंगे, बैठे ही रहेंगे, हिलेंगे नहीं, प्योरिटी मीन्स प्योरिटी, शांति मीन्स शांति, तब बाप दादा के दिल के तखत पर बैठेंगे, उस पर नशीन बनेंगे। कैसे? सुनो, सभी से श्रेष्ठ तखत बाप दादा के दिल तखत नशीन बनना है। बाबा के दिल पर चढ़ गए, सबसे सबसे बड़ा तखत है ये। लेकिन इस तखत पर बैठने के लिए अचल, अडोल, एक रस स्थिति का तखत चाहिए। आपका तखत कैसा हो? अचल, अडोल, एक रस। अगर इस स्थिति के तखत पर स्थित नहीं हो पाते तो बाप दादा के दिल रूपी तखत पर स्थित नहीं हो सकते। पहले अपने तखत बैठो, फिर बाबा के दिल के तखत पर बैठोगे। इसके लिए अपने भ्रिकुटी के तखत पर अकाल मूर्त मन स्थित हो जाओ। इस तखत से बार बार डगमग ना हो तो बाप दादा के दिल तखत पर विराजमान हो सकेंगे। यानी कि, यानी कि बाबा के दिल के तखत पर बैठना है, बाबा की नेक्स्ट गद्दी लेनी है तो बाबा के दिल पे बैठना पड़ेगा। तो बाबा के दिल पे बैठने के लिए अपने दिल पर बैठो, अपने भ्रिकुटी के दिल पर बैठो, यानी अपने स्वमान में स्थित रहो। जो अपने स्वमान में सेल्फ रिस्पेक्ट में स्थित रहेगा वही बाप दादा के पास सेल्फ रिस्पेक्ट लेगा, ठीक है ना, वही गद्दी नशीन बनेगा। उसके लिए करना क्या पड़ेगा? स्लोगन, शुभ चिंतन द्वारा नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन करो। इतना अच्छा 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 प्योर सोचो जो नेगेटिव की गुंजाइश ही ना रहे। इतना अच्छा अच्छा पॉजिटिव सोचो जो नेगेटिव खुद ही खत्म हो जाए। यानी कि नेगेटिव और पॉजिटिव, जैसे अंधेरा है, अंधेरे को खत्म करने के लिए धक्के मारो नहीं निकलेगा, एक रोशनी जला दो, एक चिराग जला दो, लाइट जला दो, अपना आप अंधेरा भाग जाएगा। मतलब पॉजिटिव का इतना डीप सोचते सोचते सोच, सोचना ही अच्छा अच्छा है, नेगेटिविटी खुद ही खत्म हो जाएगी। ओम शांति।